नमस्कार दोस्तों, Rp Study Points के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रविंद्र पवार और आप देख रहे हैं Rp Study Point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में MP police 2017 के EXAM में आए हुए सभी Science के महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूं, जो इस सीरीज़ का हमारा फोर्थ पार्ट है। अभी तक मैं तीन पार्ट अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप वीडियो की प्लेलिस्ट में जाकर के उन तीनों पार्ट को देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो Vyapam की ऑफिशियल साइट पे है, वो क्वेश्चन है जो आपको EXAM क्रैक करने में महत्वपूर्ण साबित होंगे। दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल Rp Study Point को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन है, पोषण नाल के किस भाग में भोजन का अंतिम पाचन होता है? तो इसका सही आंसर है छोटी आंत, अर्थात जो भोजन का पाचन होता है वो अंतिम होता है छोटी आंत में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन क्रिया के नियमन का सबसे अधिक स्वीकार्य लाभ चुने। तो इसका जो पहला लाभ है, तीन लाभ दिए हैं, इसमें से बताना कौन सा सही है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा उपयुक्त सभी, अर्थात तीनों लाभ सही है। जो पहला लाभ दिया है ये दिया है सिर्फ अपने उपापचय को पर्यावरण परिवर्तन हेतु समायोजित करने के लिए कोशिका को सक्षम करता है, ये भी सही है। जो दूसरा ऑप्शन है यह है सिर्फ विकास और विभेदन में भूमिका निभाता है जिसके कारण संरचना विकास होता है, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर जो तीन है सिर्फ प्रोटीन संश्लेषण बंद कर दिया जाता है जब आवश्यक नहीं होता है, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा उपरोक्त सभी, क्योंकि तीनों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया एवं प्लास्टिड को अर्धस्वायत्त कोशिकांग क्यों कहते हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा, इनमें डीएनए, आरएनए एवं राइबोसोम और एंजाइम होते हैं, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया एवं प्लास्टिड को अर्धस्वायत्त कोशिकांग कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों को अस्थि से जोड़ता है। तो इसका सही आंसर है जो टेंडन है ये मांसपेशियों को अस्थि से जोड़ता है, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं कंडरा। दोस्तों और एक जो है लिगामेंट, ऑप्शन नंबर जो चार है लिगामेंट, ये अस्थि को अस्थि से जोड़ने का काम करता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम तंतु खालिस्तान से प्राप्त किए जाते हैं। तो इसका सही आंसर है कोकुन से रेशम तंतु प्राप्त किए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे सौर प्रणाली का निकटतम तारा निम्न है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा अल्फा सेंचुरी जो हमारे है सौर प्रणाली का निकटतम तारा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभवांतर के मापन के लिए प्रयुक्त होने वाली डिवाइस निम्न के रूप में जानी जाती है। तो इसका सही आंसर है वोल्टमीटर के रूप में जानी जाती है विभवांतर के मापन हेतु प्रयुक्त डिवाइस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस एक रक्त वाहिका में केवल वी ऑक्सीजन रुधिर होता है? तो इसका सही आंसर है फुसफुस धमनी, या जिसे हम बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी, जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, जिसे हम बोल सकते हैं कि अशुद्ध रक्त, एक प्रकार से इसको हम बोलते हैं कि अशुद्ध रक्त होता है, बाकी धमनी में है शुद्ध रक्त होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब रात को आकाश में चांद बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता तो इसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर इसे हम कहते हैं अमावस्या, या जिसे हम बोलते हैं नॉन न्यू मून अमावस्या। अमावस्या में रात को आकाश में चांद बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न उल्लेखित फसलों में से कौन सी दो फसलें खरीफ की फसलें हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा धान एवं मूंगफली जो है खरीफ की फसलें हैं, बाकी जो है सभी जो है ये रबी की फसल है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरीफ फसल की अवधि क्या है? तो इसका सही आंसर है जून से अक्टूबर के बीच में खरीफ फसल की अवधि होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसका सही आंसर है ऑक्सीजन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है, वायुमंडल में ऑक्सीजन 21% होती है। बाकी जो ऑप्शन नंबर ये ओजोन ग्रीन हाउस गैस है, ऑप्शन नंबर जो दो है कार्बन डाइऑक्साइड भी ग्रीन हाउस गैस है, ऑप्शन नंबर जो चार है मीथेन, मीथेन भी ग्रीन हाउस गैस है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित उपकरण में से किसका उपयोग पेट्रोल तथा डीजल के मिश्रण को अलग करने के लिए किया जाता है? तो इसका सही आंसर है पृथक्कारी कीप जो है इसका उपयोग पेट्रोल तथा जल के मिश्रण को अलग करने के लिए किया जाता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तनुकृत नाइट्रिक अम्ल को जब धातु के साथ उपचारित किया जाता है तो हाइड्रोजन प्राप्त नहीं होता, कथन जो इस प्रवृत्ति को उचित ठहराता है वह है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा जो है तनुकृत नाइट्रिक अम्ल एक ऑक्सीजन ऑक्सीकारक है, ये आपको याद रखना। ऑप्शन नंबर जो पहला है यही इसका आंसर आ जाएगा, जो है तनुकृत नाइट्रिक अम्ल एक ऑक्सीकारक है। दोस्तों किस लेवल के क्वेश्चन आ रहा है ये आपको विशेष तौर पर याद रखना है। इस लेवल के क्वेश्चन ही 2021 के MP police के EXAM में आएंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपरतन के जीव वैज्ञानिक नियंत्रण में ओपसिया अपतरण के नियंत्रण हेतु प्रयुक्त होने वाले कीट का नाम बताइए। तो इसका सही आंसर है काचनील कीट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक आयरन में माइका सीट्स का उपयोग किया जाता है क्योंकि, तो इसका सही आंसर है माइका विद्युत का कुचालक होता है लेकिन उष्मा का अच्छा चालक होता है, इसलिए इलेक्ट्रिक आयरन में माइका सीट का उपयोग किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन निम्न का एक उदाहरण है। तो इसका सही आंसर है, है एन इकोसिस्टम, जिसे हम बोलते हैं एक पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है वन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब हम चंद्रमा हम चंद्रमा का वह भाग देखते हैं जिसे सूर्य का प्रकाश परावर्तित होता, सॉरी एक क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन नंबर ये है, चंद्रमा का आकार प्रतिदिन बढ़ता है क्योंकि, इसमें बताना है, चार ऑप्शन है, इसमें से क्यों बढ़ता है चंद्रमा का आकार, तो ये बताना है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर जो ये है, ये इसका सही आंसर आ जाएगा, हम चंद्रमा का वह भाग देखते हैं जिसे सूर्य का प्रकाश परावर्तित होता है, ये इसका सही आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की आंख का वह भाग जो मंद एवं तीव्र प्रकाश के प्रति संवेदी होता है जिसे हम बोलते हैं रॉड्स एंड कोन, जिसे हम बोलते हैं शंकु एवं शलाका कोशिकाएं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप कोशिकाएं सामान्य रूप से पशुओं की कोशिका से बड़ी होती है, इसका संभावित कारण क्या हो सकता है? इसका सही आंसर है रिक्तिका के कारण पादप कोशिकाएं सामान्य रूप से पशु कोशिका से बड़ी होती है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उनसे दूषित पदार्थों के समाशोधन को खालिस्तान कहा जाता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, जो है अभिमार्जन कहते हैं उनसे दूषित पदार्थों के समाशोधन को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक वृक्क खालिस्तान कहलाने वाली लगभग लाखों छोटी नलिकाओं से बना होता है। तो इसका सही आंसर है नेफ्रान से बना होता है। प्रत्येक वृक्क नेफ्रान कहलाने वाली लगभग छोटी नलिका से बना होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शब्द उन जीवों के लिए प्रयुक्त होता है जिनके शरीर के बाएं तथा दाएं अर्धांग का डिजाइन समान होता है? तो इसका सही आंसर है बायोलेटरल सिमेट्री, या जिसे हम बोलते हैं द्विपार्श्व समिति के कारण उन जीवों के लिए प्रयुक्त होता है जिनके शरीर के बाएं तथा दाएं अर्धांग का डिजाइन समान होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न से कौन सा एक कोशिका का नहीं बना हुआ है? तो इसका सही आंसर है स्पाइरोगारा जो है कोशिका का नहीं बना हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, खगोलीय पिंड इसकी मदद से रात में देखे जा सकते हैं। तो इसका सही आंसर है टेलीस्कोप, जिसे हम बोलते हैं हिंदी में दूरबीन, की मदद से खगोलीय पिंड रात में देखे जा सकते हैं। दोस्तों दूरबीन से तात्पर्य इसमें दूर की वस्तु दिखाई देती है जिसे हम बोलते हैं दूरबीन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक रंध्री छिद्र निम्न के द्वारा संरक्षित होता है। तो इसका सही आंसर है रक्षक कोशिकाओं के द्वारा प्रत्येक रंध्री रक्षित होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप कोशिकाओं में अंतराकोशिक संयोजन खालिस्तान कहलाते हैं। तो इसका सही आंसर है जीवद्रव्य तंतु कहलाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन जीवी कारकों की पहचान करें जो खाद्य सामग्री को भंडारण के दौरान क्षति पहुंचाते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा उपयुक्त सभी, अर्थात जो पहला वाला ऑप्शन है सिर्फ कृतंक पशु पक्षी, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर जो दो है सिर्फ खाद्य सामग्री में उपस्थित एंजाइम, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर जो चार है सिर्फ कीट कृमि जीवाणु खमीर फफूंद, तो ये भी सही है, इसलिए इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, अर्थात उपरोक्त सभी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण लेखिकी का उपयोग करते हुए निम्नलिखित मिश्रणों में से कौन अपने घटकों में पृथक किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा औषधि सम्मिलित रक्त नमूना, अर्थात ऑप्शन नंबर फोर।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, धारा की इकाई निम्न होती है। तो इसका सही आंसर है जो एम्पियर है ये विद्युत धारा की इकाई होती है और एम्पियर को मीटर के द्वारा मापा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब इलेक्ट्रोड को पानी में रखा जाता है तथा उसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो ऑक्सीजन के बुलबुले खाली स्थान के समीप निर्मित होते हैं। तो इसका सही आंसर है धनात्मक सिरे की ओर निर्मित होते हैं ऑक्सीजन के बुलबुले, क्योंकि ऑक्सीजन पर होता माइनस आवेश, इसलिए माइनस आवेश ये जाएगा प्लस आवेश के तरफ, प्लस आवेश के तरफ जाएगा ऑक्सीजन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माह के पंद्रहवें दिन चंद्रमा अदृश्य होता है, इस दिन को निम्न रूप में जाना जाता है। इसका सही आंसर है अमावस्या दिवस के रूप में जाना जाता है इस दिन को, या जिसे हम बोलते हैं न्यू मून डे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निकाय विश्रामावस्था में कहलाएगा यदि वह, तो इसका सही आंसर आ जाएगा समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं करता है, तो अर्थात ऑप्शन नंबर जो चार है इसका सही आंसर है, तब एक पिंड विश्रामावस्था में कहलाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाइलम एवं फ्लोएम खालिस्तान है, तो इसका सही आंसर है चालन उत्तक है जाइलम और फ्लोएम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुमूर्तिदर्शी इस अवधारणा पर आधारित है, तो इसका सही आंसर है बहुलित परावर्तन, जिसे हम बोलते हैं मल्टीपल रिफ्लेक्शन पर आधारित है बहुमूर्तिदर्शी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम वर्ष खालिस्तान में अधिनियमित किया गया था, तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ बहत्तर में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम वर्ष में अधिनियमित किया गया था, इसका इसका सही आंसर आ जाएगा उन्नीस सौ बहत्तर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यौगिक जो रोगजनक जीवाणु के विकास को नष्ट या रुद्ध करते खालिस्तान कहलाते हैं, तो इसका सही आंसर है एंटीबायोटिक, जिसे हम बोलते हैं प्रतिजैविक कहलाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस कच्चे माल का नाम बताइए जो पशुओं की कोशिका को ऊर्जा प्रदान करते हैं, जिसे हम, इसका सही आंसर है फूड, या जिसे हम भोजन कहते हैं, जो पशु की कोशिका को ऊर्जा प्रदान करते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? तो इसमें से कौन सा मिलान गलत है ये बताना है चार में से। तो दोस्तों जो पहला है ये सल्की तृप्त उपकला, तो त्वचा संबंधित ये भी सही है। ऑप्शन नंबर जो दो है, जो है ऑप्शन नंबर जो दो अंग के बीच में स्थान भरना उपास्थि, तो ये ऑप्शन नंबर जो दो है ये गलत है, तो इसलिए इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर जो तीन है तो तरल संयोजी ऊतक रक्त, ये भी बिल्कुल सही है। तो जो तरल संयोजक होता है, तरल संयोजी ऊतक रक्त होता है। ऑप्शन नंबर जो चार है वसी संयोजी ऊतक अधस्त्वची परत, ये भी सही है, इसलिए इसका आप आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस फाइलम का नाम बताइए जिससे कर्क मछली संबंधित है। तो इसका सही आंसर है संधिपात से संबंधित है कर्क फिश या कर्क मछली। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस क्षेत्र में घोड़े के समूह के लिए एकल जैविक पद्धति बताइए। तो इसका सही आंसर है जनसंख्या। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्विधिक संकरण का क्या मतलब होता है? तो इसका सही आंसर है पौधे के विभिन्न प्रकार के बीच क्रॉसिंग, यह होता है अंतर्विधिक संकरण का मतलब। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस ऊतक की पहचान करें जो कि सामान्य स्थायी नहीं है। तो इसका सही आंसर है जाइलम, जो कि स्थायी नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कंपन का आयाम बड़ा होता है तो उत्पादित ध्वनि ऐसी होती है। तो इसका सही आंसर है उच्च होती है। जब कंपन का आयाम बड़ा होता है तो उत्पादित ध्वनि उच्च होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे उल्लेखित में कौन सी एंटीबायोटिक नहीं है? तो इसका सही आंसर है कुनेन जो है ये एंटीबायोटिक नहीं है। ऑप्शन नंबर जो पहला है टेरिम टेट्रासाइक्लिन ये एंटीबायोटिक है। ऑप्शन नंबर जो तीन है क्लोरोमाइसिन ये भी एंटीबायोटिक है। ऑप्शन नंबर जो चार है स्ट्रेप्टोमाइसिन ये भी एंटीबायोटिक, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर दो कुनेन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सूक्ष्मजीव नहीं है? तो इसका सही आंसर है मशरूम सूक्ष्मजीव नहीं है, बाकी सभी ये सूक्ष्मजीव है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि पशुओं का वैज्ञानिक प्रबंधन कहलाता है। तो इसका सही आंसर है पशुपालन कहलाता है कृषि पशुओं का वैज्ञानिक प्रबंधन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगठन का उच्चतम स्तर है। तो इसका सही आंसर है जैव मंडल है, जो कि संगठन का उच्चतम स्तर है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या होगा यदि दो चुंबकों के समान ध्रुव को एक साथ लाया जाए? तो इसका सही आंसर आ जाएगा वे एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। अगर दो समान ध्रुव को, अगर मान लो प्लस और प्लस को पास लाएंगे तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, माइनस माइनस को पास लाए तो भी एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, अगर प्लस और माइनस को पास में लाए तो फिर एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिकी यूकैरियोटिक सूक्ष्मजीव को दिया गया नाम बताइए। तो इसका सही आंसर प्रोटिस्टा जो है एक कोशिकी यूकैरियोटिक सूक्ष्मजीव को दिया गया नाम है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपास्थि एक खालिस्तान संयोजी ऊतक है। तो इसका सही आंसर है, है कोमल, अर्थात उपास्थि एक कोमल संयोजी ऊतक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से क्या आपको बीमार बना सकता है यदि आप एक संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आते हैं? तो इसका मतलब ये है कि कौन सा रोग इनमें से फैलने वाला रोग है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये, जो इन्फ्लुएंजा है ये आपस में संक्रमण के द्वारा फैलता है, जो कि वायरस के द्वारा होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव का मुख्य उत्सर्जी उत्पाद है। तो इसका सही आंसर यूरिया मानव का एक मुख्य उत्सर्जी उत्पाद है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गहरे सागर में गोताखोर इसलिए विशिष्ट सूट पहनते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा समुद्र के उच्च दाब से बचने के लिए गहरे समुद्र में गोताखोर सूट पहनते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, IUCN रेड लिस्ट इसमें मदद करती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा जो ऑप्शन नंबर जो चार है इसका सही आंसर है, अर्थात पादप और प्रजातियों की विश्वव्यापी संरक्षण स्थिति का आकलन करने में IUCN, अर्थात IUCN ये रेड डाटा बुक जारी करती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को जिस वैज्ञानिक द्वारा खोजा गया था उसका नाम है। तो इसका सही आंसर है, है हेंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को खोजा गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल में क्षार के विलय की प्रक्रिया है। तो इसका सही आंसर ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया है, अर्थात जल में क्षार की जो प्रक्रिया है ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया है, अर्थात ऊष्मा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर का था 2017 में। हाल ही में चेन्नई में 28 जनवरी 2017 को कामराजर पोर्ट के पास दो व्यापारी जहाज टकरा गए और समुद्री जीव का अत्यधिक विनाश हुआ, इसका कारण था। तो इसका सही आंसर तेल अधिप्लाव के कारण दो समुद्री जहाज आपस में टकरा गए थे।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहा एक खास दिन को पूर्ण चंद्रमा देखती है, वह कितने दिन बाद पुनः पूर्ण चंद्रमा देख सकेगी? इसका सही आंसर उनतीस दिन के बाद वह पूर्ण चंद्रमा देख सकेगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैक्टोबैसिलस इसमें विशेष भूमिका निभाता है। इसका सही आंसर दूध से दही जमने में लैक्टोबैसिलस महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांदी के गहनों पर जमा सोने की एक पतली परत को खालिस्तान कहा जाता है। इसका सही आंसर गोल्ड प्लेटेड या स्वर्ण लेपित कहा जाता है, चांदी के गहनों पर जमा सोने की पतली परत को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, फलों के रस खुले में रखने पर कड़वे हो जाते हैं क्योंकि, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर जो चार है, इसका सही आंसर आ जाएगा किण्वन खमीर कोशिकाओं द्वारा होता है, इसलिए फलों के रस को खुले में रखने पर कड़वे हो जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा की आकृति जिसमें धूमकेतु सूर्य के चारों ओर घूमता है होती है, तो इसका सही आंसर है, है उच्च रूप से दीर्घवृत्ताकार होती है, या जिसे हम बोलते हैं हाईली इलेप्टिकल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, धारा प्रवाहित होने वाले तार के निकट रखी हुई चुंबकीय कंपास की सुई विचलन दर्शाती है, यह प्रदर्शित विद्युत धारा का प्रभाव निम्न है। तो इसका सही आंसर है यह विद्युत चुंबकीय विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला सदैव खालिस्तान से आरंभ होती है। तो इसका सही आंसर है प्रकाश संश्लेषण से आरंभ होती है खाद्य श्रृंखला, जिसे हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो चार कथन है, इसमें से कौन सा गलत है तो ये बताना है। तो इसमें से जो गलत कथन है यह ऑप्शन नंबर जो चार है ये गलत कथन है। कार्क की कोशिकाओं में रसायन होता है जिसे लिग्रिन कहा जाता है। यह ऑप्शन नंबर जो चार है गलत है, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चार ही हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछा गया तो कौन सा गलत है। ऑप्शन नंबर जो एक है नारियल का छिलका द्रवोत्तक उत्तकों से बना होता है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर जो दो है जाइलम तथा फ्लोएम जटिल उत्तकों से बने होते हैं, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर जो तीन है ये श्लेषोत्तक पौधों को लचीलापन प्रदान करते थे, ये भी सही है, इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चार आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु के उस समूह का नाम बताएं जिसमें रक्त गुहा होती है। तो इसका सही आंसर है आर्थ्रोपोडा और मोलस्का समूह के जंतुओं में होती है रक्त गुहा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज खालिस्तान के काटने के कारण होता है। तो इसका सही आंसर उपयुक्त सभी, अर्थात ऑप्शन नंबर ये जो है सिर्फ कुत्ता के काटने से होता है, ऑप्शन नंबर जो दो है सिर्फ बंदर के काटने से होता है, ऑप्शन नंबर जो तीन है सिर्फ बिल्ली के काटने से होता है। अर्थात ये सभी जानवर अगर आपस में काटेंगे तो भी रेबीज हो सकता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थल मंडल में खाली स्थान उपस्थित होते हैं। तो इसका सही आंसर स्थल मंडल में भूमि या मृदा उपस्थित होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़ शीर्ष और प्रभव शीर्ष में कोशिका विभज्यता की कहलाती है क्योंकि, तो इसका सही आंसर आ जाएगा वे नई कोशिका का निर्माण करने हेतु विभाजित होती रहती है। दोस्तों किस लेवल के क्वेश्चन आए आपको विशेष तौर पर याद रखना, इसी लेवल के 2021 के MP police के EXAM में भी आएंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब जल बर्फ में बदल जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा एक, तीन और चार, अर्थात जो पहला है ये भी सत्य है, इसकी अवस्था द्रव से ठोस में परिवर्तित हो जाती है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर जो तीन है ये स्वाद में परिवर्तित नहीं होता, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर जो चार है परिवर्तन उत्क्रमित हो सकता है, तो ये भी बिल्कुल सही है, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा पहला, तीसरा और चौथा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न जीवों में से किस एक में बाह्य निषेचन होता है? तो इसका सही आंसर है मेंढक में बाह्य निषेचन होता है, जिसे हम बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस खालिस्तान को मनाया जाता है। तो इसका सही आंसर बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है, जिसे हम बोलते हैं वर्ल्ड वाटर डे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजू गिर पड़ा और डॉक्टर ने उसे बताया कि घुटने पर कंडरा क्षतिग्रस्त हुआ है, इसका क्या अर्थ है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा मांसपेशियों को अस्थि से जोड़ने वाला ऊतक क्षतिग्रस्त होगा, मतलब कि जो कंडरा है जिसे हम बोलते हैं टेंडन, ये अस्थि को उपास्थि से जोड़ता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेप्टिक वर्ण किसके कारण होते हैं? तो इसका सही आंसर है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी के कारण होते पेप्टिक व्रण। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपकला कोशिकाएं जो कि चपटी है और फर्श पर टाइटलों की तरह निकट रूप से संकुलित है होती है, तो इसका सही आंसर सल्की व उपकला कोशिकाएं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तना की परिधि खाली स्थान के कारण बढ़ती है, तो इसका सही आंसर पार्श्व विभज्या के कारण तना की परिधि बढ़ती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जीव कौन निम्न में से कौन बीज उत्पादित करता है? इसका सही आंसर जिम्नोस्पर्म जो कि बीज उत्पादित करता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे सूक्ष्म जीव जो मृत पौधे तथा मृत जानवरों के हिस्से को ह्यूमस में परिवर्तित करते हैं उन्हें कहते हैं। तो इसका सही आंसर उसे हम बोलते हैं अपघटक या डिकम्पोसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क पर ब्रेक के साथ साइकिल चलाना मुश्किल होता है क्योंकि, तो इसका सही आंसर आ जाएगा जो बेलन घर्षण है सर्पी घर्षण से कम होता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर चार, जो बेलन घर्षण है सर्पी घर्षण से कम होता है, इसी कारण सड़क पर ब्रेक के साथ साइकिल चलाना मुश्किल होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेस्ट ट्यूब बेबी का मतलब है, तो इसका सही आंसर है एक निश्चित अवस्था तक निषेचन और भ्रूणीय विकास टेस्ट ट्यूब में होता है, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा ये सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माचिस की तिली का जलना इसका एक उदाहरण है, तो इसका सही आंसर है शीघ्र दहन का उदाहरण है माचिस की तिली का जलना, जिसे हम बोलते हैं रैपिड कंबस्टन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब विद्युत धारा को जल में प्रवाहित किया जाता है तो जल हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में वियोजित हो जाता है, हाइड्रोजन इस पर जमा होती है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर जो दो, केवल ऋण इलेक्ट्रोड पर हाइड्रोजन जमा होती है। दोस्तों जब जल टूटता है तो H प्लस और वो माइनस में टूटता है, जो हाइड्रोजन है इस पर प्लस आवेश आता है तो ये ऋणात्मक इलेक्ट्रोड पर जाता है, प्लस वाला माइनस पे जाएगा, माइनस वाला प्लस पे जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला में तृतीय पोषण स्तर सदैव इनके द्वारा अध्यासित होता है। इसका सही आंसर है जो मांसाहारी है ये तृतीय पोषण स्तर होता है खाद्य श्रृंखला में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाली एक डिवाइस निम्न है। जिसका सही आंसर विद्युत जनरेटर जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। जो इलेक्ट्रिक मोटर है ऑप्शन नंबर जो तीन, ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है, अर्थात ये एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को इसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। इसका सही आंसर आइरिस के द्वारा नियंत्रित किया जाता है आंख में प्रकाश, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को। आइरिस जिसे हम बोल हिंदी में बोलते हैं पुतली।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्धक लेंस होता है, तो जिस तो इसका सही आंसर उत्तल लेंस को ही हम बोलते हैं आवर्धक लेंस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु ऊतक जो स्राव और अवशोषण में सहायता करता है, तो इसका सही आंसर है उपकला ऊतक या एपि इपिथेलियल टिश्यू जो कि स्राव और अवशोषण में सहायता करता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान उत्पन्न करने के लिए सूक्ष्मजीव मृत अवशेषों पर कार्य करते हैं, तो इसका सही आंसर खाद उत्पन्न करने के लिए सूक्ष्मजीव मृत अवशेषों पर कार्य करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलियम खालिस्तान का सदस्य है, तो इसका सही आंसर कवक का सदस्य है पेनिसिलियम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सजीवी या अजीवी नहीं है, तो इसका सही आंसर वृक्ष जो है सजीवी या अजीवी नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न अंगों में से कौन सा एक मनुष्य महिला प्रजनन तंत्र का हिस्सा नहीं है, तो इसका सही आंसर है शुक्रवाहिनी जो है महिला प्रजनन तंत्र का हिस्सा नहीं है। बाकी जो ऑप्शन नंबर एक गर्भाशय महिला प्रजनन में होता है, ऑप्शन नंबर जो है अंडवाहिनी ये भी महिला प्रजनन में होता है, ऑप्शन नंबर जो तीन है अंडाशय भी महिला प्रजनन में होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे खेलते समय कैरम बोर्ड पर पाउडर इसलिए छिड़कते हैं, तो इसका सही आंसर आ, आ जाएगा घर्षण घटाने के लिए। ऑप्शन नंबर जो पहला है यही इसका सही है आंसर है, घर्षण घटाने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें जल को सुरक्षित और रोगाणु एवं जीवाणु से मुक्त खालिस्तान के द्वारा बनाना चाहिए, तो इसका सही आंसर है बॉइलिंग के द्वारा बनाना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, जब हमें नाशपाती चबाते हैं तो हमें कुरकुरी तथा दानेदार अनुभूति होती है क्योंकि, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर जो दो है इसका सही आंसर है प्रस्तर कोशिका। ऑप्शन नंबर दो सही है इसका, प्रस्तर कोशिकाओं या दृढ़ कोशिकाओं की उपस्थिति इनमें होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न से कौन सा एक एक स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र नहीं है, तो इसका सही आंसर है, है इक्वेरियम जो है ये एक स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र नहीं है। बाकी जो ऑप्शन में है अदर ये सभी एक स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस जीव का नाम बताइए जो प्लांट एनिमल कहलाता है क्योंकि इनमें हरित लवक तथा कशाभिक होते हैं, तो इसको हम बोलते हैं यूग्लेनिया। इसका सही आंसर है। इसी कारण यूग्लेना को जंतु और पादप के बीच की कड़ी कहा जाता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासामुट तथा कानपाली पर पाए जाने वाले एक प्रकार के संयुक्त का नाम बताइए। इसका सही आंसर उपास्थि, जिसे हम बोलते हैं कार्टिलेज। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथक्करण तकनीक जिसमें अपकेंद्रण अंतर्निहित होता है के लिए कौन सा सिद्धांत उपयुक्त होता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है, घने कणों को बलपूर्वक केंद्र में रखा जाता है जबकि हल्के कण किनारों पर रखते हैं, इसलिए इसका सही आंसर ये वाला आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वोल्टेज की इकाई निम्न है। तो इसका सही आंसर वोल्ट जो है वोल्टेज की इकाई है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब होता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा, दर्पण के पीछे आभासी तथा वस्तु के आकार के समान बनता है समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब। नाम से स्पष्ट समतल मतलब जिसके दोनों तल समान होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, धात्विक ऑक्साइड खालिस्तान बदलते हैं। तो इसका सही आंसर लाल लिटमस को नीले लिटमस में बदलते हैं धात्विक ऑक्साइड। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेली जैसा पदार्थ जो कोशिका के भीतर का भाग बनाता है। तो इसका सही आंसर जीवद्रव्य बनाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेली का धूमकेतु कितने वर्षों में एक बार दिखता है? इसका सही आंसर छिहत्तर वर्षों में एक बार दिखता है इसका। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाडविक ने एक उप परमाणुक कण का आविष्कार किया, उस कण की क्या विशेषता है? जिसका सही आंसर आ जाएगा, इसमें सार्थक द्रव्यमान है तथा कोई आवेश नहीं है, अर्थात चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबी मौसम के दौरान कौन सी फसलें उगाई जाती है? तो इसका सही आंसर गेहूं और सरसों उगाई जाती है रबी मौसम के दौरान। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसा या तेल युक्त भोजन में बदबूदार गंध को विकसित होने से रोकने के लिए उसमें मिलाए जाने वाले पदार्थ है। तो इसका सही आंसर है, है प्रति ऑक्सीकारक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्क की निस्पंदन इकाई खालिस्तान कहलाती है। तो इसका आंसर है वृक्काणु, जिसे हम बोलते हैं नेफ्रॉन्स कहलाती है वृक्क की निस्पंदन इकाई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से क्या जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो इसका सही आंसर जो लकड़ी है ये जीवाश्म ईंधन नहीं है, बाकी सभी जो ऑप्शन है ये जीवाश्म ईंधन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से क्या विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उपयोग नहीं करता है? तो इसका सही आंसर है विद्युत बल विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उपयोग नहीं करता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दायनदार जेड एन जिसे हम बोलते हैं जिंक को जब सोडियम हाइड्रोक्साइड से उपचारित किया जाता है तो यह प्रदान करता है। इसका सही आंसर है यह प्रदान करता है सोडियम जिंकेट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, काटने और वेधन उपकरण इसलिए तीक्ष्ण किए जाते हैं। तो इसका सही आंसर क्षेत्रों को कम करने और दाब बढ़ाने के लिए जो काटने और भेदन वाले उपकरण नुकीले बनाए जाते हैं, जिसे हम बोलते हैं तीक्ष्ण बनाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक अधिभार या लघु पतन होता है तो विद्युत परिपथ का वह घटक जो स्वचालित रूप से बंद हो जाता है कहलाता है। इसका सही आंसर है, है लघु परिपथ भंजक, जिसे हम बोलते हैं एम सी बी, जिसका फुल फॉर्म है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, परावर्तन में परावर्तन कोण खालिस्तान के समान होता है। तो इसका सही आंसर है आपतन कोण के समान होता है परावर्तन में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेथियास सेलेडन तथा थियोडोर स्वान अपने निम्न सिद्धांत के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका सही आंसर कोशिका सिद्धांत दिया था इन दोनों वैज्ञानिक ने, स्लाइडेन और स्वान ने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म जीवों के किस समूह से मलेरिया तथा काला अजर के कारक जीव संबंधित है? तो इसका सही आंसर है प्रोटोजोआ से संबंधित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा वातावरण को उसके बहुत से प्रदूषकों से साफ करता है? इसका सही आंसर वर्षा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनों की कटाई से मृदा अपरदन तेजी से बढ़ जाता है क्योंकि? इसका सही आंसर है जड़ें मृदा को दृढ़तापूर्वक पकड़ती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोतना मृदा को खालिस्तान बनाता है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी, अर्थात जो पहला ऑप्शन है खरपतवार से मुक्त, ऑप्शन नंबर जो दो है उधरवी और ढीला, ऑप्शन नंबर जो तीन है हवलदार और खाद के लिए आसान। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूकोसाइट को श्वेत रक्त कणिकाएं कहा जाता है क्यों? तो इसके सही आंसर है वे रंगीन होती है, इसे ल्यूकोसाइट को श्वेत रक्त कणिका कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, संकुचनशील प्रोटीन इसमें पाए जाते हैं। इसका सही आंसर है पेशियों में पाए जाते हैं संकुचनशील प्रोटीन।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनोन्मूलन के प्रभाव के बारे में बनाए गए निम्न कथनों में कौन सा एक गलत है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा यह वायुमंडल में O2 के स्तर को बढ़ाता है, जबकि ये गलत है। जबकि वनों को काटेंगे तो यह वायुमंडल में ऑक्सीजन के स्तर को कम करेगा, इसलिए इसका सही आंसर ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्थायी चुंबक के निर्माण के लिए उपयुक्त धातु निम्न है। इसका सही आंसर स्टील जो है एक स्थायी चुंबक के निर्माण के लिए उपयुक्त धातु है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष का निर्माण एक उदाहरण है इसका, तो इसका सही आंसर है विकिरणन का उदाहरण है इंद्रधनुष का निर्माण, जिसे हम बोलते हैं डिस्पर्सन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैकेट जिनमें विनाशात्मक एंजाइम उपस्थित होते हैं, इसका सही आंसर है लाइसोसोम, जिसमें विनाशात्मक एंजाइम उपस्थित होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, और प्रसिद्ध आंदोलन जिसे टिहरी गढ़वाल में वृक्षों के कटान के विरुद्ध अडवाणी ग्राम की महिलाओं द्वारा आरंभ किया गया था, जिसका सही आंसर चिपको आंदोलन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अनुपयुक्त कार्य है? तो इसलिए इसका सही आंसर आ जाएगा पराक्सोम पाचक थैलियों के रूप में कार्य करते हैं जो कोशिका के भीतर किसी भी संक्रमण से लड़ती है। ये इस गलत है, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, घेंघा इसकी कमी के कारण होता है, जिसका सही आंसर है आयोडीन की कमी के कारण घेंघा होता है, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं ग्वाइटर, घेंघा रोग को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेगों को तंत्रिका कोशिका के कोशिका पिंड की ओर लाते हैं, तो इसका सही आंसर है डेंड्रे डेंड्रोराइट्स जो है आवेगों को तंत्रिका कोशिका के कोशिका पिंड की ओर लाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर सेल इसे रूपांतरित करता है, जिसका सही आंसर प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है सौर सेल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बीजों के अंकुरण में श्वसन को प्रदर्शित कर रहे प्रयोग में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग निम्न के लिए किया जाता है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर जो तीन है, ये अंकुरित होने वाले बीज द्वारा निर्मित कार्बन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव विज्ञान की शाखा जो कि ऊतकों और उनके संगठन के अध्ययन से संबंधित खालिस्तान कहलाती है, इसका सही आंसर है ऊतक विज्ञान कहलाती है, जिसे हम बोलते हैं हिस्टोलॉजी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, साजन की बिंबाणु संख्या संक्रमित ज्वर के कारण तेजी से घट रही है, यह उसके रक्त को रोक देता है। तो इसका सही आंसर है थक्का जमने से रोक देते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। ये हमारा चौथा पार्ट है, इसके बाद जो पांचवा पार्ट है इससे बचा क्वेश्चन उस पार्ट में देखेंगे। दोस्तों आपको वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाइए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.